हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Guru यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है अंकुश। इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं विटामिन C के बारे में। क्या होते है विटामिन C, कहाँ से हमें ये प्राप्त होती है, सोर्स इसकी बात करेंगे, कार्यों की बात करेंगे और इससे होने वाली रोगों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। पहला होगा हमारा यहाँ पर केमिकल नेम। इसका केमिकल नेम क्या होता है? इसका केमिकल नेम होता है एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड इसको बोल सकते हैं। तो ये आपसे पूछा जाएगा इसका विटामिन C का केमिकल नाम बताइए, तो ये आपको याद रखना है। सेकंड पॉइंट हमारा इसके स्रोत, कहाँ से हमें इसकी प्राप्ति होती है। तो दोस्तों ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है आंवले के अंदर, गुसबेरी के अंदर, ठीक है, और इसके अलावा खट्टे फलों के अंदर ये आपको मिलेगा। आपको बता दूं जो आंवला होता है इसको डॉक्टर प्लांट भी बोलते हैं, ठीक है ना, डॉक्टर प्लांट, तो ये आपको याद रखना है। तो आंवले के अंदर सबसे ज़्यादा ये आपको मिलेगा, इसके बाद खट्टे फलों में ये मिलेगा आपको। यहाँ पर मैं आपको बता दूं मिल्क और जो एग होते हैं उनके अंदर ये आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, इट इज टेम्परेचर सेंसिटिव, ताप संवेदी विटामिन है ये। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे जो तापमान जो होगा जब हाई होगा हमारी बॉडी का, तो जो विटामिन C है वो क्या होगा, वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। टेम्परेचर के हाई होने पर विटामिन C खत्म हो जाएगा, तो ये टेम्परेचर सेंसिटिव विटामिन है। तो आपसे पूछा जाएगा टेम्परेचर सेंसिटिव विटामिन कौन सा है, तो आपका आंसर होगा विटामिन C। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है। आपको पता होना चाहिए विटामिन C की कमी से स्कर्वी नामक रोग होता है। इसमें क्या होता है, मसूड़े जो होते हैं उनमें सूजन आ जाती है और जो खून है वो बाहर बहने लगता है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं मसूड़ों में सूजन और खून आ रहा है, तो ये स्कर्वी रोग का लक्षण है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, जो यूरिन होता है मूत्र, उससे विटामिन बाहर निकलता है। तो विटामिन C जो होता है वो यूरिन से बाहर निकलता है। एक हार्मोन होता है एडीएच, एंटीड्यूरेटिक हार्मोन, ठीक है। इस हार्मोन का क्या काम होता है, इसका काम होता है कंट्रोल यूरिनेशन, जो यूरिन होता है उसको कंट्रोल करता है ये, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है, जो जब कोई व्यक्ति नशा कर लेता है, ठीक है, तो शराबी जो व्यक्ति होता है उसके अंदर इसका जो सिस्टम होता है वो बिगड़ जाता है, ठीक है, जिससे जो यूरिनेशन का कंट्रोल है वो ख़त्म हो जाता है। तो आपने देखा होगा जब कोई शराबी होता है तो उसको क्या बोला जाता है, नींबू या फिर खट्टी चीज़ दी जाती है, क्योंकि उसके अंदर विटामिन C की कमी हो जाती है, यूरिन बाहर निकालता है जिससे उसमें विटामिन C की कमी हो जाती है। तो ये था हमारा विटामिन C। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks for watching.